नमस्कार दोस्तों, आइए जानते हैं आज शाम राजस्थान की बड़ी खबरें। पहली खबर है कि दसवीं कक्षा का सामाजिक विज्ञान का पेपर आउट। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की हो रही अर्धवार्षिक परीक्षा में कक्षा दसवीं का सोमवार को होने वाला पेपर पहले ही आउट हो गया, जिसकी शहर में दिन भर जोरों पर चर्चा रही। सामाजिक विज्ञान का सोमवार को पेपर होना था, लेकिन परीक्षा शुरू होने से एक दिन पहले ही रविवार को पेपर सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, जिसको लेकर शिक्षा विभाग में हड़कंप मच गया, जिसके बाद आज सामाजिक विज्ञान व संस्कृत के पेपर स्थगित कर दिए गए। आज द्वितीय पारी में एक बजे से दसवीं के सामाजिक विज्ञान का पेपर होना था, पर विद्यार्थियों के सामने आता उससे पहले ही उसे स्थगित कर दिया गया। सोलहवीं विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर होंगे कालीचरण सराफ। राजस्थान की सोलहवीं विधानसभा की विधिवत शुरुआत जल्द होने जा रही है। वरिष्ठ विधायक कालीचरण सराफ को आज प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया गया है। उन्हें सोमवार शाम साढ़े चार बजे राज्यपाल कलराज मिश्र राजभवन में पद व गोपनीयता की शपथ ली। अब कांग्रेस के इस सप्ताह नेता प्रतिपक्ष के नाम की घोषणा संभव। पायलट सहित पांच नेता दौड़ में आगे। विधानसभा चुनावों में हार के बाद अब कांग्रेस संगठन में फेजवार कुछ बदलाव होंगे। पहले फेज में नेता प्रतिपक्ष के पद पर नियुक्ति की जाएगी। कांग्रेस हाईकमान के स्तर पर नेता प्रतिपक्ष के नाम पर चर्चा हो चुकी है। अब नियुक्ति के आदेश जारी करना बाकी है। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में नेता प्रतिपक्ष की नियुक्ति हो चुकी है। ऐसे में अब राजस्थान में भी जल्द नियुक्ति के आसार हैं। नेता प्रतिपक्ष के लिए पांच नेता दावेदार सचिन पायलट, गोविंद सिंह डोटासरा, हरीश चौधरी, राजेंद्र पारीक, महेंद्रजीत मालवीय में से किसी नेता को नेता प्रतिपक्ष बनाया जाना है। भजनलाल सरकार के मंत्रिमंडल को लेकर लगभग सहमति बन गई है। रविवार शाम को दिल्ली में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के आवास पर मंत्रिमंडल को लेकर करीब डेढ़ घंटे बैठक चली। मंत्रियों की संभावित लिस्ट भी सामने आई है। लिस्ट आप देख सकते हैं किस किस का नाम है। इनके सबसे ज्यादा चांस है मंत्री बनने के। किरोड़ी लाल मीणा, बाबा बालकनाथ, सिद्धि कुमारी, दीप्ति किरण माहेश्वरी, पुष्पेंद्र सिंह राणावत, कैलाश वर्मा, जोगेश्वर गर्ग, महंत प्रतापपुरी, अजय सिंह किलक, भैराराम सियोल, संजय शर्मा, श्रीचंद कृपलानी, झाबर सिंह खर्रा, प्रताप सिंह सिंघवी, हीरालाल नागर, फूल सिंह मीणा, शैलेश सिंह, जितेंद्र गोठवाल खंडार, शत्रुघ्न गौतम, जवाहर सिंह बेडम, मंजू बाघमार, सुमित गोदारा, ताराचंद जैन, हेमंत मीणा, हंसराज पटेल, जेठानंद व्यास। इन राजस्थान में मंत्री बनाया जा सकता है। भारत में कोरोना से एक दिन में पांच की गई जान। भारत में कोविड 19 मामलों में एक बार फिर इजाफा होने लगा है। केरल में कोविड का नया सब वेरिएंट जे एन वन मिला है। इससे 17 दिसंबर को चार लोगों की जान चली गई है। वहीं यूपी में भी कोविड पॉजिटिव शख्स की जान चली गई। राजस्थान के 10 जिलों में बारिश का अलर्ट। राजस्थान के शहरों के तापमान में उतार चढ़ाव बना हुआ है। वहीं अब 23 दिसंबर से यहां हो सकती है बारिश। मौसम विशेषज्ञों का मानना है कि 23 दिसंबर से एक नया वेदर सिस्टम उत्तर भारत में एक्टिव होगा। इसके असर से राजस्थान उत्तर पश्चिमी इलाकों में बादल छाने के साथ कहीं-कहीं हल्की बारिश होगी। बीकानेर संभाग के गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, चूरू में बारिश होने की संभावना है। वहीं जोधपुर संभाग के जैसलमेर, फलौदी एरिया में बारिश हो सकती है। संभावना है कि नागौर, अजमेर, झुंझुनू, सीकर के एरिया में भी इस सिस्टम का असर देखने को मिल सकता है। पेट्रोल डीजल की नई कीमतें जारी। सरकारी तेल कंपनियों ने सोमवार यानी 18 दिसंबर के लिए पेट्रोल और डीजल की नई रेट जारी की है। राजस्थान में पेट्रोल और डीजल की रेट में कोई बदलाव नहीं हुआ है। जयपुर में आज पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ पॉइंट अड़तालीस रुपए प्रति लीटर और डीजल तिरानवे पॉइंट बहत्तर रुपए प्रति लीटर है। साइबर ठगी में प्रदेश आठवें स्थान पर 2022 में 1833 मामले दर्ज हुए। देश में साइबर क्राइम का ग्राफ तेजी से बढ़ता जा रहा है। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की रिपोर्ट के मुताबिक 1833 मामलों के साथ राजस्थान आठवें स्थान पर है। राजस्थान में हर साल साइबर फ्रॉड बढ़ते जा रहे हैं। सबसे ज्यादा साइबर क्राइम दक्षिण भारत में हुए हैं। तेलंगाना में पंद्रह हजार दो सौ सत्तानवे मामले दर्ज हुए हैं, जो देश में पहले स्थान पर है। कर्नाटक बारह हजार पांच सौ छप्पन मामलों के साथ दूसरे और दस हजार एक सौ सत्रह मामलों के साथ यूपी तीसरे स्थान पर है। एनसीआरबी के अनुसार राजस्थान में अत्यधिक मामले धोखाधड़ी के दर्ज हुए हैं। केवल जयपुर में वर्ष 2022 में कुल 310 साइबर ठगी के मामले दर्ज हुए। पालनहार योजना में 31 तक होगा वार्षिक सत्यापन। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग की ओर से संचालित पालनहार योजना से लाभान्वित बच्चों को 31 दिसंबर तक अनिवार्य रूप से वार्षिक सत्यापन या नवीनीकरण करवाना होगा। ज्ञानवापी सर्वे की 1500 पेज की रिपोर्ट पेश। ज्ञानवापी मामले में एएसआई के एडिशनल डायरेक्टर ने वाराणसी के जिला जज को सीलबंद रिपोर्ट पेश कर दी है। सूत्रों के मुताबिक रिपोर्ट 1500 से ज्यादा पेज की है, जिसमें ज्ञानवापी के सर्वे की सच्चाई क्लोज है। एएसआई को ज्ञानवापी के सर्वे के दौरान खंडित मूर्तियां, घड़ा, चिन्ह जैसे 250 अवशेष मिले थे। इन्हें डीएम की निगरानी में लॉकर में जमा कराया गया था। इन सभी अवशेषों को भी कोर्ट में रखा गया है। सर्वे रिपोर्ट पेश होने से पहले मुस्लिम पक्ष ने कोर्ट में एप्लीकेशन दी, मांग की कि सर्वे की रिपोर्ट सीलबंद लिफाफे में पेश हो और बिना हल्फनामे के किसी को भी सार्वजनिक करने की इजाजत न दी जाए। बदल गया एलएलबी कोर्स का पैटर्न, अब लागू हो रही नई व्यवस्था, ये टेस्ट देना होगा जरूरी। जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय में शैक्षणिक सत्र 2024-25 से एलएलबी के लिए प्रवेश परीक्षा लागू करने जा रहा है। यहां उन्नीस सौ सैंतालीस से एलएलबी शुरू हुई थी। एलएलबी के 75 साल से अधिक होने के मौके पर विवि यह नवाचार करने जा रहा है। राजस्थान हाईकोर्ट को नब्बे फीसदी वकील और करीब सत्तर फीसदी न्यायाधीश देने वाले जोधपुर के जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय से आते हैं। फर्जी आईडी बनाकर सात महीने से रह रहा था बांग्लादेशी। सात महीने से भारत में फर्जी आईडी बनाकर रह रहा एक बांग्लादेशी रविवार को पुलिस के हत्थे चढ़ गया। बांग्लादेशी अपना उपचार करवाने के लिए एमडीएम हॉस्पिटल आया था। यहां डॉक्टरों जब उसके दस्तावेज मांगे तो आधार कार्ड को देखकर शक हुआ। दाऊद इब्राहिम कराची के अस्पताल में भर्ती। अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम कराची के अस्पताल में भर्ती है। मीडिया रिपोर्ट्स में उसे जहर दिए जाने की आशंकाएं जताई गई हैं। हालांकि अभी तक इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हो सकी है। वो दो दिन से अस्पताल में भर्ती है।
एमडीएस यूनिवर्सिटी प्रथम सेमेस्टर आवेदन प्रोसेस जारी, मेन एग्जाम के लिए स्टूडेंट्स करें अप्लाई। 24 दिसंबर तक बिना लेट फीस आवेदन कर सकते हैं, जबकि 100 रुपए विलंब शुल्क के साथ 31 दिसंबर तक और परीक्षा शुल्क के बराबर विलंब शुल्क के साथ 6 जनवरी तक आवेदन किया जा सकेगा। जेएनवीयू में आज से शुरू होंगी बीए बीकॉम की परीक्षाएं। जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय के कॉमर्स एंड मैनेजमेंट स्टडी केंद्र में बीकॉम और बीबीए फर्स्ट सेमेस्टर के मिड टर्म एग्जाम आज से शुरू होंगे। यह एग्जाम यूनिवर्सिटी परिसर में सुबह 10 बजे से दोपहर 1 बजे की पारी में होंगे। चयनित नए टीचर्स को जिला आवंटित। शिक्षक भर्ती 2022 के तहत चयनित चार सौ अट्ठानवे कैंडिडेट्स को नियुक्ति देने के लिए विभाग ने जिला आवंटित कर दिया है। आधा सेशन बीतने के बाद स्कूल्स को भी टीचर्स मिल जाएंगे, जिससे पढ़ाई हो सकेगी। आईपीएल मिनी ऑक्शन कल। इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल अगले साल 23 मार्च को शुरू होगा। इसके लिए 10 टीमें 19 दिसंबर को खिलाड़ियों की खरीदी करेंगी। आईपीएल ऑक्शन मंगलवार यानी 19 दिसंबर को दुबई में दोपहर 1 बजे शुरू होगा। इस बार 333 प्लेयर्स पर बोली लगेगी। हालांकि इनमें से अधिकतम 77 खिलाड़ी ही खरीदे जा सकेंगे। तो दोस्तों, यह थी राजस्थान से जुड़ी बड़ी खबरें। आप राजस्थान के कौन से जिले से इस वीडियो को देख रहे हैं, कमेंट करके बताइए।